Hello guys, welcome to YouTube channel Traidev. This is Upasana Singh और हम अपने कंट्रोल फ्लो के सेक्शन में फॉर लूप के बारे में जान चुके थे, वाइल लूप के बारे में जान चुके थे, do while के बारे में जान चुके थे और आज हम अपनी इस वीडियो में जानेंगे इफ़ और else के बारे में, else if ladder के बारे में। else if हमारा एक Conditionals Statement है एंड इसका यूज़ हम लोग तब करते हैं जब हमारी कंडीशन ट्रू होती है और हम चाहते हैं कि जब हमारी कंडीशन केवल ट्रू हो तभी हमारा वो कोड रन हो। तो चलिए आइए पहले इसका सिंटैक्स समझते हैं। इफ़, इफ़ के ब्रैकेट के अंदर हमारी बूलियन कंडीशन आ जाती है। अगर ये बूलियन कंडीशन ट्रू होती है तो हमारा ये वाला कोड रन होगा जो इफ़ की बॉडी के अंदर लिखा होता है, नहीं तो else. अगर हमारी बूलियन कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो हमारा else की बॉडी वाला कोड रन होता है। एंड else if ladder क्या होता है? else if ladder का बेसिकली यूज़ हम लोग तब करते हैं जब हम हमारे पास मल्टीपल कंडीशंस हो जाती है। मतलब हम चाहते हैं कि हमारा जो कोड है उसमें इतनी सारी कंडीशंस है कि हमें वहाँ पे मल्टीपल इफ़ का यूज़ करना पड़ रहा है। हम बार बार इफ़ लिखेंगे तो वो एक तरीके से ऑप्टिमाइज तरीका नहीं है, वो एक तरीके की हमारी सही कोडिंग प्रैक्टिस नहीं है। तो कोड को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए हमारा कोडिंग प्रैक्टिस भी सही रहे ताकि हमारा कोड नीट एंड क्लीन दिखे, इसके लिए हम else if ladder का यूज़ करते हैं। else if ladder का सिंटैक्स और वर्किंग मैं आपको आगे बताती हूँ प्रैक्टिकली। सो लास्ट हमने लूपिंग के बारे में जाना था एंड अब मैं यहाँ पे जाके नई क्लास क्रिएट कर लेती हूँ जहाँ पे हम अपने Conditionals Statements के बारे में जानेंगे। सो, हमारी न्यू क्लास क्रिएट हो गई है एंड अब हम यहाँ पे जैसे असाइन कर देते हैं इंट की वैल्यू। मैंने यहाँ पे एक इंट की वैल्यू दे दी कि 50, ठीक। अब मैं यहाँ पे कंडीशन लगाऊंगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कोड लिखा है जहाँ पे मैंने आई की वैल्यू दे दी 50। फिर मैंने यहाँ पे इफ़ में कंडीशन लिख दी है क्या क्या आई जो है हमारा वो 30 से बड़ा है। अगर आई हमारा 30 से बड़ा हुआ तो हमारा ये कोड रन होगा और अगर आई 30 से बड़ा नहीं हुआ मतलब वो फॉल्स हो गई हमारी कंडीशन, तो ये वाला कोड रन होगा। तो I hope आपको जवाब तो पता ही होगा, फिर भी हम कोड रन करके एक बार देखेंगे। And yes, I is greater than 30 because I की वैल्यू 50 है। सो I hope आपको इफ़, इफ़ और else तो सही से समझ में आ गया होगा। अब हम else if ladder देखते हैं।
सो गाइस मैंने यहाँ पे एक कोड लिखा है आपके, आपको else if ladder समझाने के लिए। एक वेरिएबल बना दिया एज, जहाँ पे मैंने वैल्यू रखी टेन। अब यहाँ पे मैंने इफ़ में एक कंडीशन लिख दी, क्या एज छोटा है फाइव से, क्या टेन छोटा है फाइव से, नहीं फॉल्स। फिर क्या एज छोटा टेन एट से है, क्या एज एज हमारा टेन है तो क्या टेन एट से छोटा है, फॉल्स। फिर ये else में आ गया। अब यहाँ पे दोनों ही कंडीशन फॉलो फॉल्स हो गई, इसलिए यहाँ पे आ गया। अब जैसे मैंने यहाँ पे एक else इफ लिखा है, आप यहाँ पे मल्टीपल else इफ लिख सकते हो, मतलब जितने चाहे उतने else इफ लगा सकते हो। तो जैसे
एंड गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, हमने यहाँ पे जावा ट्यूटोरियल की सीरीज में टेन लेक्चर्स ऑलमोस्ट अपलोड हो गए हैं एंड और भी लेक्चर्स यहाँ पे शेड्यूल्ड हैं जो कि आपको time to time between two to three days आपको मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ प्लेलिस्ट को फॉलो करिएगा ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक मिस ना हो।
अब कभी कोड में आपको नीड पड़ती है कि आपको वहाँ पे मल्टीपल कंडीशंस चेक करनी होती है, तो आप हर बार वहाँ पे इफ़ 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 नहीं लिखोगे, वो एक सही प्रैक्टिस नहीं है। उस चीज़ को सही तरीके से लिखने के लिए हम else if ladder का यूज़ करते हैं। तो आई होप आपको if else और else if ladder दोनों ही चीज़ें सही से समझ में आ गई होंगी।
एंड गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, हमने यहाँ पे जावा ट्यूटोरियल की सीरीज में टेन लेक्चर्स ऑलमोस्ट अपलोड हो गए हैं एंड और भी लेक्चर्स यहाँ पे शेड्यूल्ड हैं जो कि आपको time to time between two to three days आपको मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ प्लेलिस्ट को फॉलो करिएगा ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक मिस ना हो।
एंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक प्रोवाइडेड है, जहां पे आप वन टू वन इंटरेक्शन करके अपने सभी डाउट्स को सॉल्व कर सकते हैं। एंड जिसने भी चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू।